नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत है आपका फिर से एक नई अपडेट पर। दोस्तों, आपकी नज़र में कोई ऐसी भर्ती हो हरियाणा की जो फेयर तरीके से कंडक्ट हुई हो तो मुझे कमेंट करना। तो दोस्तों, कोई ना कोई भर्ती में जो है कहीं ना कहीं घपला हो रहा है, हर भर्ती में ये जो है घपलेबाजी चल रही है। तो आज दोस्तों आप सामने देख सकते हो, ये पिछले क्लर्क 2019 वाली भर्ती है क्लर्क की, जिसको जो है कोर्ट ने रिजल्ट जिसका रद्द कर दिया है। उसके बाद दोस्तों आप देख लो, इनका डीवी जो है फिर से रिजल्ट आ गया रिवाइज, और रिवाइज रिजल्ट आने के बाद जो है इनका डीवी स्टार्ट हो चुका है। और डीवी में आप देख लो क्या खबर आई है, क्लर्क भर्ती मामले में नया मोड़, पंद्रह में से सिर्फ 500 उम्मीदवार पहुंचे। दोस्तों ये 500 उम्मीदवार का पहुंचना कहीं ना कहीं जो है शक के दायरे में आ चुकी है ये भर्ती कि 1500 में दोस्तों केवल 500 उम्मीदवार ही पहुंचे। और दोस्तों यहाँ देखो और भी आई है, दस्तावेज जांच के दौरान तीन उम्मीदवार पकड़े गए हैं, उम्मीदवार पकड़े गए हैं, किसी दूसरे से दिलाई थी क्लर्क की लिखित परीक्षा। दोस्तों ये बात मैंने आपको पहले ही बता दी थी, मैंने पहले बता दी थी कि आपका बायोमेट्रिक होगा, फेस रिकॉग्नाइजेशन होगा और कहीं ना कहीं जो है सीटर वहाँ पर पकड़े जाएंगे। और वही खबर जो है दोस्तों सच हो चुकी है कि सीटर पकड़े जा रहे हैं, फिंगरप्रिंट मैच नहीं हो रहा, काफ़ी संख्या में जो है सीटर बैठे हुए हैं इस भर्ती में, क्योंकि उस टाइम कोई चेकिंग नहीं हुई, किसी तरह की बायोमेट्रिक नहीं हुई, जिसके कारण जो है सीटर वाला मामला चल पड़ा, उनकी जॉब लग गई थी। अब जो है वो कटघरे में आ गए हैं, क्योंकि पता है यहाँ पर सभी चीज़ें एच एस एस सी कर रहा है, क्योंकि एच एस सी चाहता है कि हमारे ऊपर कोई उंगली ना उठाए, हमने फेयर तरीके से जो है भर्ती करें और कोई ना ये ना कह दे आपने गलत व्यक्ति को जो है नौकरी में भर्ती कर दिया, क्योंकि अब ज़्यादा कंप्लेंट करने लगे, किसी ने सोशो इकोनॉमिक के गलत मार्क्स लिए हैं तो उसकी जो है एच एस एस सी के आगे सभी स्टूडेंट्स कंप्लेंट कर देते हैं। तो ये बहुत अच्छा स्टेप है एच एस एस सी द्वारा, क्योंकि जो दोस्तों मेहनत करता है ना उसको नौकरी मिलनी चाहिए, जो उम्मीदवार मेहनत करेगा उसे जो है गवर्नमेंट जॉब हासिल होनी चाहिए। बस ये बात जो है सही साबित हो रही है। फ़िलहाल पकड़े जा रहे हैं, देखते हैं और कितने पकड़े जाते हैं। फ़िलहाल मेरा मानना है कि और भी जो है उम्मीदवार पकड़े जाएंगे और नए जो स्टूडेंट है उनका ज्वाइनिंग होगी, नए स्टूडेंट की ज्वाइनिंग होगी, क्योंकि दोस्तों ये ऐसा मोड है, क्या पता एच एस एस सी का तो ऐसा करना मैं क्या पता कब क्या हो जाए, कुछ नहीं कह सकते एक्स एच एस एस सी के बारे में कि हमारी नौकरी सेफ है क्या नहीं। और दोस्तों ये देखो तीन उत्तर सही मानने से एक लाख, ये आप देखो तीन सौ उम्मीदवार के नंबर बढ़े हैं, अड़तालीस हज़ार के घटे हैं। अब इतनी भर्ती पे देखो कितना फ़र्क पड़ चुका है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग का कड़ा रुख, दस्तावेज जांच के दौरान बायोमेट्रिक का मिलान शुरू। और दोस्तों यहाँ पर यह भी खबर है, पंद्रह में से पाँच सौ उम्मीदवारी पहुंचे। आयोग की मुस्तैदी से दस्तावेज जांच के दौरान लिखित परीक्षा के समय लिए गए बायोमेट्रिक निशान और दस्तावेज जांच के दौरान गए बायोमेट्रिक निशान को मिलाने का भी काम मौके पर किया जा रहा है। इस जांच के दौरान तीन ऐसे उम्मीदवार मिले हैं जिनके बायोमेट्रिक निशान मेल नहीं खाए। मौके पर पुलिस को बुलाया गया तो पूछताछ में तीनों लिखित में स्वीकार किया, उनके स्थान पर लिखित परीक्षा किसी दूसरे व्यक्ति ने दी थी। दोस्तों ये तो खबर आ चुकी है आपके, मैं सीटर बैठे हैं इस भर्ती में।
और दोस्तों, हज़ार उम्मीदवार न आने के पीछे लिखित परीक्षा में सीटर बिठाना तो नहीं। ये देखो, ये कटघरे में आ गए हैं। और स्टूडेंट जो है जिन्हें सीटर बैठे उन्होंने कभी सोची नहीं थी हमारे साथ ऐसा हो जाएगा, क्योंकि वो जॉब कर रहे थे और फिलहाल जो है हाई कोर्ट ने उनका रिजल्ट कैंसिल कर दिया। अब देखते हैं चेयरमैन साहब क्या कर रहे हैं। हम सभी के दस्तावेज जांच कर रहे हैं। चेयरमैन साहब कह रहे हैं क्लर्क के चार हज़ार आठ सौ अट्ठावन पद के लिए हम सब उन उम्मीदवारों के दस्तावेज जांच करेंगे जो संशोधित परिणाम के बाद दस्तावेज जांच के लिए योग्य है। पहले दस्तावेज की जांच हुई थी मगर बायोमेट्रिक निशान का मिलान नहीं किया गया था। पहले दोस्तों बायोमेट्रिक नहीं हुई थी, बायोमेट्रिक नहीं हुई थी, आप सभी को पता है। खाली जो है डीवी होया था, डॉक्यूमेंट चेक हुए थे। अब इनका इस्तेमाल कर रहे हैं बायोमेट्रिक का निशान के द्वारा। दस्तावेज जांच के लिए पंद्रह में से पाँच सौ उम्मीदवार ही पहुँचे हैं। उनमें से तीन उम्मीदवार के आपको पता है, इनके नाम है मोनू सांगवान, राहुल कुमार और अन्य उम्मीदवार शामिल है। अगली कार्रवाई के लिए मामला पुलिस को दे दिया है। सामाजिक आर्थिक मानदंड के लिए सात जनवरी 2020 जिस दिन दस्तावेज जांच शुरू हुई थी को लागू नियम होंगे। दोस्तों जो रूल लागू हुए थे 2020 से वही नियम जो है इस भर्ती में लागू होंगे। यानी सात जनवरी दो हज़ार उम्मीदवार के परिवार में कोई सरकारी नौकरी में नहीं था तो उसे अंक मिलेंगे, भले ही तारीख के बाद उसके परिवार में कोई और सरकारी नौकरी पर लग गया हो। दोस्तों वहाँ तक जो है सरकारी नौकरी में नहीं थे तो अंक मिलेंगे सात जनवरी 2020 तक। तो दोस्तों वही है सोशल इकोनॉमी के लिए उनसे फिर से जो है शपथ पत्र लिया जाएगा। तो बहुत बड़ी खबर है दोस्तों क्लर्क के लिए, कहाँ से कहाँ भर्ती पहुँच गई है क्लर्क की। अभी देखते हैं आगे क्या होता है क्लर्क भर्ती में। मुझे मैंने आपको पहले बता दिया था जो न्यू स्टूडेंट है उनको बहुत सारा ज्वाइनिंग होएगी न्यू स्टूडेंट को, जो आस छोड़ दी थी, जिन्होंने आस छोड़ दी थी, अब उनके जो है अच्छे दिन आ गए हैं क्लर्क वालों के। तो वो दोस्तों ये आपके लिए बहुत बड़ी अपडेट लेके आया था, क्लर्क भर्ती से रिलेटेड ये अपडेट थी। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे भी आज आगे आपके लिए अपडेट लेके आता रहूँगा। आप बहुत प्यार दे रहे हो चैनल को, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.